जय गुरुदेव। महर्षि वेद विज्ञान विश्वविद्यापीठ ज्योतिष विभाग द्वारा दैनिक वैदिकपंचांग प्रस्तुत करते हैं। आज दिनांक 27 मई सन 2024 है, महर्षि संवत्सर 107 चल रहा है। विक्रम संवत दो हज़ार इक्यासी के अंतर्गत उत्तरायण ग्रीष्म ऋतु ज्येष्ठ मास कृष्ण पक्ष की आज चतुर्थी तिथि चार बज के इकतीस मिनट दिन पर्यंत रहेगी। तत्पश्चात पंचमी तिथि शुरू होगी। आज दिन सोमवार है। आज पूर्वाषाढ़ा नक्षत्र है, दस बज के चौदह मिनट दिन पर्यंत, तत्पश्चात उत्तराषाढ़ा नक्षत्र रहेगा। आज शुभ योग है छः बज के छत्तीस मिनट, तत्पश्चात शुक्ल योग रहेगा। आज वालवकरण है चार बज के इकतीस मिनट दिन पर्यंत, तत्पश्चात कौलवकरण शुरू होगा। आज सूर्योदय पाँच बज के अठारह मिनट प्रातः है, सूर्यास्त छः बज के बयालीस मिनट सायं है। राहु काल सात बज के बीस मिनट से प्रारंभ होकर के दिन के नौ बजे तक राहु काल रहेगा। इसी क्रम में द्वादश राशियों का फल। सर्वप्रथम मेष राशि, ऊर्जा बढ़ेगी और मानसिक रूप से स्वस्थ महसूस करेंगे। सामाजिक और पारिवारिक गतिविधि में आपका योगदान रहेगा। ये समय सजग रहने का है। छोटी सी गलती समस्या की वजह बन सकती है। युवा लोग गलत संगति और गलत आदतों से दूरी रखें। महत्वपूर्ण फैसले लेते वक्त किसी का मार्गदर्शन लेना जरूरी है। बिजनेस में स्वयं को साबित करने के लिए बहुत मेहनत की जरूरत है। बिजनेस बढ़ाने की योजनाएं सफल रहेंगी। निवेश करने के लिए दिन अच्छा नहीं है। सरकारी नौकरी करने वालों पर जिम्मेदारी बढ़ेगी। वृषभ राशि, दिन का प्रारंभ सुखद होने वाला है। घर में किसी की शादी के लिए रिश्ता आ सकता है। राजनीतिक संपर्क से फायदा हो सकता है। पारिवारिक और कारोबारी जिम्मेदारियों के बीच तालमेल रखें। खर्चे बढ़ने की वजह से परेशान रहेंगे। किसी करीबी इंसान के साथ कोई अनचाही घटना हो सकती है। मिथुन राशि, समय आपके लिए सकारात्मक परिवर्तन वाला है। उथल पुथल से राहत मिलेगी। किसी शुभचिंतक की प्रेरणा से आपको कोई सकारात्मक पहलुओं से सुलझने का मौका मिलेगा। आय की स्थिति में ज़्यादा सुधार आने की उम्मीद तो नहीं है, लेकिन गतिविधि चलती रहेगी। भावनाओं में आकर जल्दबाजी में किसी के साथ कोई वादा न करें। कर्क राशि, किसी भी काम को करने से पहले उसके सकारात्मक और नकारात्मक पहलुओं पर विचार करने से बेहतर परिणाम मिलेंगे। दोस्तों के साथ पारिवारिक संबंध आपको खुशी भरा माहौल देंगे। मनोरंजनपूर्ण व्यतीत होगा। व्यस्तता भरी दिनचर्या का थकान भी दूर होगी। पारिवारिक मतभेद किसी वरिष्ठ सदस्य की मध्यस्थता में सुलझाने का प्रयास करें, निश्चित ही सफलता मिलेगी। विद्यार्थी और युवा वर्ग आजकल अपने लक्ष्यों के प्रति लापरवाही बरत रहे हैं, जिसकी वजह से वह अपना ही नुकसान कर बैठेंगे। ग्रह स्थिति अनुकूल बनी हुई है। कार्य क्षेत्र में किए गए बदलाव के सकारात्मक परिणाम मिलेंगे, इसलिए पूरी मेहनत और एकाग्रता से अपने काम पर ज़्यादा ध्यान। व्यवसाय संबंधी किसी भी तरह का लेन देन करते समय बहुत ही अधिक सावधानी बरतने की जरूरत है। सिंह राशि, अनुकूल ग्रह गोचर है। आप अपने दम पर हर काम को करने की क्षमता रखेंगे। अगर घर के रखरखाव संबंधी योजना बन रही है तो वास्तु सम्मत नियमों का भी पालन करना उचित रहेगा।
अपने किसी खास हुनर को निखारने का प्रयास करेंगे। कभी कभी अति आत्मविश्वास की स्थिति मुसीबत में डाल सकती है। ध्यान रहे कि पैसा आने के साथ साथ खर्चे भी सामने आएँगे। इस समय किसी भी अनचाही यात्रा से परहेज करें। युवा वर्ग अपने लक्ष्य को आँखों से ओझल न होने दें। कारोबार परेशानियों का काफ़ी हद तक निवारण होगा। अनुभवी लोगों का सहयोग और मार्गदर्शन आपके लिए सहायक रहेगा। कन्या राशि। घर में कोई धार्मिक कार्य संबंधी गतिविधि रहेगी जिससे आप सकारात्मक ऊर्जा महसूस करेंगे। घर के बुज़ुर्गों का आशीर्वाद और सहयोग आपके लिए भाग्यदायक कारक रहेगा। घर के किसी सदस्य के विवाह संबंधी रिश्तों की बात भी चल सकती है। तुला राशि। मन मुताबिक कार्यों को पूरा करने के लिए अत्यधिक प्रयासों की ज़रूरत है, परंतु आपका कोई सपना ज़रूर साकार होगा। अगर घर परिवर्तन संबंधी कोई योजना बना रहे हैं तो तुरंत उस पर अमल करें। युवा वर्ग को अपने कैरियर से संबंधित कोई शुभ समाचार मिल सकता। अपने व्यक्तिगत अथवा महत्वपूर्ण कार्यों को प्राथमिकता पर रखें। आपकी लापरवाही की वजह से कुछ बनते हुए कार्य में रुकावट आ सकती है। इस समय कोई भी कार्य करने से पहले उसकी रूपरेखा अवश्य बनाएँ। व्यवसायिक गतिविधि में अधिक ध्यान देने की ज़रूरत है। वृश्चिक राशि। घर के निकट संबंधियों का आगमन होगा तथा आपसी विचारों का आदान प्रदान दिनचर्या को खुशनुमा बनाएगा। घर में बदलाव संबंधी कुछ कार्यों की सुचारू रूप से हो जाएँगे। फर्नीचर आदि खरीदने संबंधी योग भी बन रहे हैं। कहीं भी वाद विवाद की स्थिति बनने पर धैर्य और शांति बनाए रखें, वरना इसकी वजह से थाने आदि के भी चक्कर लगाने की आशंका बन रही है। घर के बुज़ुर्गों की सेहत का भी ध्यान रखना ज़रूरी है। धनुराशि। कोई सरकारी मामला अटका हुआ है तो आज संपन्न हो सकता है। चुनौतियाँ का आप पूरे आत्मविश्वास के साथ सम्मान करने में समर्थ रहेंगे। अनुभवी लोगों के मार्गदर्शन पर अमल करना आपके लिए लाभदायक साबित होगा। फाइनेंस संबंधी मामलों में बहुत ही सावधानी बरतें क्योंकि जरा सी लापरवाही संबंधी भी खराब कर देगी। संतान की कोई नकारात्मक गतिविधि का पता चलने से मन खिन्न रहेगा, परंतु समस्याओं को शांतिपूर्ण तरीके से सुलझाने का प्रयास करें। मकर राशि, आत्मविश्वास के साथ आध्यात्मिक होने से आप में सकारात्मक ऊर्जा बढ़ सकती है। आप जोश और आत्मविश्वास के साथ अपने काम को करेंगे और सफल रहेंगे। पढ़ाई कर रहे लोग अपने लक्ष्य पाने की पूरी कोशिश करेंगे और सफल रहेंगे। थोड़ा सा समय परिवार और रिश्तेदारों के साथ भी बिताएँ। निजी कामों के साथ रिश्तों को संभालना ज़रूरी है। संतान की परेशानी में मदद करना और मनोबल बढ़ाना काफ़ी ज़िम्मेदारी रहेगा। कुंभ राशि, आज का दिन कुछ परिवर्तनशील रहेगा। स्थान परिवर्तन संबंधी कोई योजना बन रही है तो उसके फलीभूत होने के अनुकूल समय है। संतान के कैरियर संबंधित भी कोई शुभ समाचार मिलेगा। कोई धार्मिक यात्रा भी हो सकती है। दूसरों की मदद करने में अपने समय और सामर्थ्य का भी ध्यान दें। इसकी वजह से आपके कोई महत्वपूर्ण काम रुक सकते हैं। किसी संबंधी के साथ विवाद की स्थिति भी आपके धैर्य तथा शांति रखना उचित नहीं है। व्यवसाय में नए काम शुरू करने से पहले अच्छे से सोच विचार करना जरूरी है। बेहतर होगा कि जैसा वर्तमान में चल रहा है उसी पर अपना ध्यान केंद्रित रखें। मीन राशि, ग्रह स्थिति में सकारात्मक बदलाव आ सकता है। पिछले कुछ समय से जो लोग आपके खिलाफ थे वही आपके पक्ष में आएंगे। इस समय अपनी प्रतिभा को पहचानना और पूरी ऊर्जा के साथ अपने दिनचर्या व कार्य प्रणाली पर ध्यान केंद्रित रखें। इस बात का भी ध्यान रखें कि दूसरों के मामले में सुलझाने के चक्कर में आप अपने कार्यों में रुकावट न डाल देंगे। आपके सरल स्वभाव का कुछ लोग नाजायज फायदा उठाएंगे। यह आज का दैनिक पंचांग एवं द्वादश राशियों का फल। इसी के साथ अपनी वाणी को विराम देते हैं। जय गुरुदेव, जय महर्षि।